हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti Study Point. और आज हम बहुत इंपॉर्टेंट बात करने वाले हैं, जी हाँ, भर्तियों को लेकर, जिनके लिए बच्चे चाहते हैं वैकेंसी आए, हम फॉर्म भरें और बहुत अच्छी सी एक हमें जॉब मिले। तो यहाँ पे हम बात करेंगे SSC की। देखिए SSC लिखा हुआ, SSC की बात करेंगे। SSC ने अपना एक संशोधित CALENDAR निकाला है कि पाँच माह के अंदर सात प्रकार की भर्तियाँ वो निकालेगा। इंपॉर्टेंट हो जाती है ये न्यूज़। आवेदन लेगा सात भर्तियों के बारे में। देखिए पूरे यहाँ पे लिखा हुआ है, इंपॉर्टेंट है ये। संशोधित CALENDAR भी देखो ये जारी किया है, यहाँ पे लिखा है इन्होंने। और इसके साथ साथ ये देखिए एक और न्यूज़ है कि बीस जुलाई से दिल्ली पुलिस में एसआई के आवेदन भी मांगे जाएंगे। इंपॉर्टेंट हो जाता है ये, ठीक है। यहाँ पे लिखा है पूरा, ये देखिए यहाँ पे है कि कर्मचारी चयन आयोग अगले पाँच माह के भीतर सात सीधी भर्तियों के लिए आवेदन लेने जा रहा है। आयोग की ओर से शुक्रवार को जारी एक संशोधित CALENDAR में इन भर्तियों के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू होने और इसके साथ साथ संभावित तिथि भी दी गई है इनकी, ठीक है। साथ ही आयोग सितंबर अक्टूबर में सात विभागीय परीक्षाएं भी परीक्षाओं के लिए भी आवेदन लेगा, विभागीय परीक्षाएं भी कराएगा, ठीक है। इसमें पूरा यहाँ पे दिया है। और जो विभागीय परीक्षाएं की जाएंगी, SSC सितंबर अक्टूबर में सात विभागीय परीक्षाओं का आवेदन लेगा। इनमें क्या है, परीक्षाएं फरवरी मार्च में होंगी। सितंबर अक्टूबर में आपसे आवेदन लिए जाएंगे और परीक्षा जो होगी फरवरी मार्च में होगी। Grade C stenographer stenographer departmental exam होगा अठारह उन्नीस और दो हज़ार बाईस के लिए, ठीक है। एक से पंद्रह सितंबर के लिए लिए जाएंगे। SSA UDC grade competitive exam अठारह उन्नीस व दो हज़ार बीस बाईस के लिए आवेदन क्रमशः आठ सितंबर और तेरह अक्टूबर को संभावित हैं। JSA LDC grade competitive exam उन्नीस बीस और इक्कीस बाईस के लिए आवेदन बाईस सितंबर और छः अक्टूबर से होंगे, ठीक है, क्रमशः ये लिखा हुआ है पूरा। यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि भर्ती का नाम क्या है, मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए है। देखो सितंबर अक्टूबर में आपके लिए जाएंगे और ये चौदह जून से चौदह जुलाई तक के लिए आप आवेदन करेंगे। सितंबर में फिर एक परीक्षा होगी। फिर दिल्ली पुलिस सब इंस्पेक्टर के लिए भी देखो जुलाई अगस्त में और अक्टूबर में एग्ज़ाम हुआ। जूनियर इंजीनियर दो हज़ार तेईस के लिए जुलाई अगस्त में लिए जाएंगे, अक्टूबर में एग्ज़ाम होगा। स्टेनोग्राफ सीडी के लिए अगस्त में लिए जाएंगे और आपसे नवंबर में एग्ज़ाम होगा। जूनियर ट्रांसलेटर के लिए देखिए अगस्त सितंबर में फॉर्म भरे जाएंगे, अक्टूबर नवंबर में एग्ज़ाम होगा। दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के लिए सितंबर में एग्ज़ाम फॉर्म भरे जाएंगे, दिसंबर में जाके एग्ज़ाम होगा। मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए दिसंबर अक्टूबर में फॉर्म भरे जाएंगे और जनवरी जनवरी में जो है एग्ज़ाम होगा। पूरा इन्होंने इसका ले रखा है। और इसके साथ साथ ये जो है ये जो यहाँ पे पीएसएस में दिव्यांग अभ्यर्थियों के परिणाम को लेकर तलब भी किया गया। पूरा ये कोर्ट का केस है, इलाहाबाद हाई कोर्ट का, ये पूरा यहाँ पे दिया हुआ है कि याची शारीरिक दिव्यांग है, उसके संबंध में पूरा दिया हुआ है कि उनकी कट ऑफ जो अंक प्राप्त हुए उसका पूरा परिणाम खोला जाना चाहिए, पूरा यहाँ पे दिया है। और ये देखिए यहाँ पे कितना इम्पोर्टेंट ये दिया है, तीन हज़ार तीन हज़ार नौ सौ साठ पदों के लिए स्टेनोग्राफर ग्रेड सी और डी की भी भर्ती होगी। पूरा यहाँ पे ये दिया हुआ है देखो, तो ये इम्पोर्टेंट हो जाता है। इन सब के लिए आप अपडेट रहिए, हर समय नॉलेज में रखिए, जिससे कि क्या पता आप कौन सा फॉर्म भर सकें, कौन सी जॉब आपके लिए बनी हो। ये मत सोचिए ये जॉब मेरे लिए नहीं है, ये जॉब मेरे लिए नहीं है। आप सारे फॉर्म भरिए जो भी हैं, अगर आप उसके लिए एलिजिबल हैं तो। स्टेनोग्राफर ग्रेड सी और डी पूरा लिखा है यहाँ पे। भर्ती 2022 के तहत केंद्र के मंत्रालयों, विभागों, कार्यालयों में 3960 पदों पर चयन होगा। आयोग ने पदों पर का ब्यौरा जारी कर दिया है। स्टेनोग्राफर सी के तहत तीन तीन सौ नवासी, स्टेनोग्राफर ग्रेड सी के लिए तीन हज़ार पाँच सौ इकहत्तर पदों पर भर्ती होगी। कार्मिक प्रशिक्षण में एक हज़ार पाँच पद हैं। नियंत्रक महालेखा परीक्षण में तीन सौ पद हैं। SSC ने इनके लिए बीस अगस्त से सात सितंबर तक आवेदन मंगाए थे। ठीक है, तो इन सब पे जो है पूरा भर्ती होने वाली है। जिन्होंने ये फॉर्म भर दिया है वो सब भी होगा। और ये सब पूरा यहाँ पे दिया हुआ है ब्यौरा। और आप सबसे ज़्यादा आपके लिए इम्पोर्टेंट ये चीज़ है, इस चीज़ को याद रखिए। ठीक है, इसके लिए अपडेट रहिए कि कब ये आएंगी वैकेंसी और कब आप भरेंगे फॉर्म, इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, कि कब आवेदन लिए जाएंगे, ये आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। और तो इसमें जो है वो एक्स्ट्रा लिखा हुआ है, लेकिन ये मुझे लगा कि बच्चों के लिए इम्पोर्टेंट हो जाएगा, तो इस चीज़ पे ध्यान रखिएगा। और कितनी वैकेंसी आएंगी, क्या आएंगी, इसके बारे में मैं भी अपडेट करती रहूँगी। वीडियो अगर अच्छी लगी दोस्तों तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।